Hi friends, welcome to my channel. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं jio fiber connection के बारे में। अगर आप jio fiber connection लेना चाहते हैं तो आपको कैसे पता चलेगा कि हमारे Area मे jio fiber connection है या नहीं। सो आज हम लोग इस टॉपिक पे बात करने वाले हैं और आपके लिए खासकर वीडियो होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, क्योंकि अगर आप jio fiber लेना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि हमारे Area में jio fiber connection आया है ही नहीं। सो इस पे हम बात करने वाले हैं और आपको थ्री टिप्स बताने वाला हूँ जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है और आप इससे जान पाइएगा कि हमारे Area में jio fiber है या नहीं। क्योंकि ऑनलाइन बुकिंग करने पे आपको कुछ दिन बाद भी कॉन्टैक्ट होते हैं। अगर आपके Area में फाइबर कनेक्शन नहीं है, ऑनलाइन बुकिंग आप कर दिए तो हो सकता है कि आपको लेट कॉल जाए। और मैं ऐसा टिप्स बताने वाला हूँ जिससे आपको एग्जैक्टली जस्ट उसी समय में आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे कनेक्शन है या नहीं और आप उस समय बुक भी कर पाएंगे। सो वीडियो को जरा सा भी स्किप ना करें क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड होने वाला है। सो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे फर्स्ट और आसान तरीका ये है कि आपको अपने घर से बाहर जाना होगा और 100 मीटर के रेंज में आपको ये देखना होगा कि किसी भी इलेक्ट्रिक पोल पर इस तरह के व्हाइट बॉक्स लगे हुए हैं या नहीं। अगर इस तरह का व्हाइट बॉक्स आपके घर के आसपास 100 मीटर के रेंज में लगा हुआ है तो इसका मतलब कि आपके Area में jio fiber अवेलेबल है, यहाँ पे आपको jio fiber का कनेक्शन मिल सकता है। और जैसा कि साथ में देख सकते हैं, ये एक ब्लैक कलर का ये ज्वाइंटर है। अगर ये ज्वाइंटर भी लगा हुआ है या ये फैट बॉक्स लगा हुआ है या फिर ये जो तार आप देख रहे हैं ये मोटा कलर का तार है और ये काफ़ी ज़्यादा मोटा है और देख सकते हैं एक साथ दो तीन वायर गए हुए हैं। अगर इस तरह का वायर आपके Area में है तो इसका मतलब कि आपका Area में jio fiber का कनेक्शन आ चुका है और आप इसका यूज कर पाइएगा। इसमें एक चीज़ और है कि अगर जो ये फैट बॉक्स आप देख रहे हैं, इस फैट बॉक्स पर अगर कोई नंबर है, इसमें होता ये है कि एरिया लाइव है या नहीं। एरिया लाइव होने में अगर ये फैट बॉक्स लग चुका है तो इसके बाद भी एरिया लाइव होने में एक से दो महीना समय भी लग जाता है। तो इसको कैसे पता करें कि एरिया लाइव है या नहीं, आप देख सकते हैं फैट बॉक्स पर ये नंबर दिया हुआ है। अगर ये नंबर या ये व्हाइट कलर का जो स्टिकर चिपकाया हुआ है, ये स्टिकर चिपकाया हुआ है तो आपको पता चल जाएगा कि एरिया लाइव है। और देख सकते हैं फैट बॉक्स के अंदर में यहाँ पे नीचे में ये जो ब्लैक कलर का ये जो कनेक्शन गया हुआ है, ये किसी कस्टमर को कनेक्शन दिया गया है और इससे किसी का कनेक्शन चल रहा है। अगर ये चीज़ आपको Area में कहीं पर भी नज़र आ रहा है, आपके घर के आसपास 100 मीटर में कहीं पर भी ये चीज़ आप अगर देख रहे हैं तो इसका मतलब कि आपके Area में jio fiber connection आ गया है और आप इजीली से jio fiber connection ले सकते हैं और इसको इंस्टॉलेशन करा के आप इसका यूज कर सकते हैं। तो ये फर्स्ट और सबसे आसान तरीका है jio fiber connection देखने का कि हमारे Area में या नहीं। सो सेकेंड ऑप्शन आपका ये है कि आपको अपने फ़ोन में माई जियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। माई जियो एप्लीकेशन ओपन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे आपको फाइबर नाम का एक बैनर दिख रहा है। यहाँ पे फाइबर पे आपको क्लिक करना है। फाइबर पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको स्लाइड करके नीचे जाना है और नीचे जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है गेट jio fiber, इसको आपको क्लिक करना है। गेट jio fiber पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस खुलेगा और यहाँ पे लोकेशन मांग रहा है तो यहाँ पे आप ओनली this time कर सकते हैं। सो लोकेशन डालने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे आप अपना पिन कोड डाल दीजिए अपने Area का। तो मैं अपना पिन कोड डाल दे रहा हूँ eight two eight one zero one. Pin code डालने के बाद यहाँ पे आप अपना एरिया का नाम डाल सकते हैं, जिस भी आप एरिया में रहते हैं वहाँ पे आप नाम डाल दीजिए। जैसे मैं यहाँ पे अपना डाल दे रहा हूँ। और यहाँ पे डालने के बाद नीचे देख सकते हैं यहाँ पे फ्लैट मांग रहा है, तो फ्लैट में आप कुछ भी डाल सकते हैं। अगर आप फ्लैट में रहते हैं तो फ्लैट डाल दीजिए, अगर आप फ्लैट में नहीं रहते तो यहाँ पे आप नो कर दीजिए। सो नो करने के बाद यहाँ पे आप कंटिन्यू कर दीजिए। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं start start typing your location here, यहाँ पर भी आप अपना लोकेशन डाल दीजिए। जैसे मैं डाल दे रहा हूँ Loyabad petrol pump station Loyabad. यहाँ पे डालने के बाद यहाँ आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कमिंग सून, यानी कि यहाँ पे अभी फाइबर नहीं आया है। फाइबर आने में यहाँ पे हो सकता है समय लग सकता है सिक्स मंथ या ट्वेल्व मंथ या फिर टू इयर्स, कुछ भी लग सकते हैं। कहना यहाँ पे मुश्किल है कि कितना समय लगेगा। सो यहाँ पे आपका दिखा रहा है कि आप जिस एरिया में अभी रह रहे हैं, जिस एरिया का लोकेशन डाले हैं, वहाँ पे jio fiber का कनेक्शन अभी तक नहीं आया है। आने वाला समय में वहाँ पे आ जाएगा, मगर ये गारंटी नहीं है कि कितना समय लगेगा। सो यहाँ पे अभी आपका फाइबर का कनेक्शन आया नहीं है।
तो तीसरा ऑप्शन ये है कि आप अपने लोकल में जहाँ पे आप रहते हैं वहाँ पे jio fiber का अगर स्टोर है तो सिंपली आपको jio fiber स्टोर में जाना है और वहाँ पे जो स्टाफ है उनसे आपको कांटेक्ट करना है और उनसे आपको अपने एड्रेस के बारे में पूछना है कि इस एड्रेस में jio fiber connection है या नहीं। वहाँ का स्टाफ जो भी है वो आपको डिटेल में बता देंगे, क्योंकि उनके पास भी jio fiber का डेटा रहता है और उनको भी जानकारी रहती है। वो आपको डिटेल में बता देंगे कि हाँ इस एरिया में jio fiber है या नहीं। सो सिंपली आप जियो स्टोर में जाइए, वहाँ पे आप जाकर के पता कर सकते हैं। अगर वो बोले कि आपके एरिया में jio fiber है तो आप बिल्कुल आसानी से jio fiber का बुक कर सकते हैं। तो jio fiber की बुकिंग किस प्रकार से की जाती है इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं, क्योंकि इस पे पहले से मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, जिससे आपको काफी ज्यादा फायदा होने वाला है। आप डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं कि jio fiber की बुकिंग किस प्रकार की जाती है। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। सो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।